दोस्तों, आप देख रहे हैं Sundar Bihar. देखिए, moe machhli अभी जो स्क्रीन पर देख रहे हैं उसको हमारे तरफ बोलते हैं moe machhli. बहुत से जगह इसको चित्तल मछली या चित्तौल मछली बोलते हैं। तो इसका शिकार करने के लिए आपको एक बेहतरीन बेट बता रहा हूँ, बेहतरीन चारा आपको fishing हुक में कैसे लगाना है इसका वीडियो पहले दिखाता हूँ, फिर आपको दिखाऊंगा कि ये शिकार कैसे होती है दोस्तों। तो चलिए पहले इसका चारा बताता हूँ आपको कैसे लगाया जाता है। दोस्तों, इसके लिए बेहतरीन चारा जो है वो है पोठिया मछली। आप अगर ज़िंदा पोठिया मछली को लगाएंगे तो ये तुरंत शिकार में आएगी। आप दो तरीका से लगा सकते हैं, या तो अगर मरी हुई पोठिया मछली है तो उसको काट करके दो टुकड़ा कर दीजिए, या ज़िंदा मछली है तो उसको ज़िंदा fishing हुक में लगाइए। तो देखिए, मैं वीडियो में आगे चल करके आपको दिखाऊंगा कैसे इसको बढ़िया तरीका से fishing हुक में लगाना है। अभी बरसात का मौसम है तो ध्यान रखना है, पानी का जो टॉप लेवल है उससे fishing हुक आपका एक फुट या डेढ़ फुट नीचे रहना चाहिए, क्योंकि इस समय मछली जो है बारिश के मौसम में मछली ऊपर घूमती रहती है पानी गंदा के होने की वजह से, और शिकार करने में उसको आसानी होता है। तो इसका ख्याल करके तो मैं पहले आपको दिखाता हूँ कैसे चारा लगाते हैं, उसके बाद से आपको दिखाऊंगा ये मछली शिकार में कैसे चारा खाती है और fishing हुक में कैसे आती है। इसके लिए ज़िंदा पोठिया मछली बेहतर होता है। जैसे आप यहाँ देखिए किस तरह से fishing हुक को हमने लगाया यहाँ पे, देखिए इस तरीका से लगाएंगे तो बेहतर आपको शिकार मिलेगा, मछली ज़्यादा शिकार में आती है, या टुकड़ा करके भी लगा सकते हैं आप। दोस्तों, ये शिकार की हुई मछली है, तो देखिए इसके मुंह में कैसे fishing हुक लगा हुआ है और इसने पोठिया मछली का चारा खाया है। तो दिखाते हैं आपको इसका मुंह खोल करके, ओह, फिर से आपको दिखाते हैं।
मुँह खोल भर से निकल गइल बा।
देखिए इसके मुंह में किस तरह से fishing हुक लगा हुआ है और चारा इसके मुंह के अंदर है।
धके मुंह खोल ओकर मुंह खोल द।
हम ट्राई करेंगे देखने के लिए, हाँ है, हम कोशिश करेंगे इसको बाहर खींचने के लिए।